बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Class sixth subject geography topic हमारा जो है earth in the solar system. प्यारे बच्चों, आपको पता ही होगा, अर्थ का नाम आपने सुना ही होगा। अर्थ ज़मीन जहाँ पे हम रहते हैं, जहाँ पे हमें ऑक्सीजन भी मिलता है, जहाँ पे हमें पानी भी अवेलेबल है। लेकिन प्यारे बच्चों, क्या आपको पता है कि अर्थ अर्थ के जैसे और भी बाकी सारे प्लैनेट्स हैं जो सन के अराउंड घूमते हैं, लेकिन इनमें और अर्थ में इतना ही फ़र्क है कि अर्थ पे जो है लाइफ एग्जिस्ट होती है। यहाँ पे animals, plants, human beings exist करते हैं। किसके वजह से? दो चीज़ों की वजह से। एक तो है यहाँ पे ऑक्सीजन है और यहाँ पे वा, वाटर है, अवेलेबल हैं। लेकिन जो बाकी प्लैनेट्स हैं वहाँ पे ये चीज़ें अवेलेबल नहीं है, तो वहाँ पे जो इंसान जो है ज़िंदा नहीं रह सकता है। हालांकि जो हमारे साइंटिस्ट हैं वो अभी भी एक्सप्लोर कर रहे हैं इन प्लैनेट्स को, अच्छी तरह से उन पर रिसर्च कर रहे हैं, देख रहे हैं कि कहीं पे ना कहीं पे वाटर या अगर कहीं पे वाटर या ऑक्सीजन को पाया जाए तो वहाँ पे जो है इंसान ज़िंदा रह सकता है। तो वहाँ पे भी इंसान इंसान वहाँ जाके फिर वो रह, वहाँ रह सकता है। लेकिन अगर आज की बात करें, आज की बात करें तो आज कोई ऐसा प्लेनेट नहीं है जहाँ पे इंसान जो है ज़िंदा रह सकता है। हालांकि मार्स पे अभी भी ये कहा जाता है कि वहाँ पे जो है थोड़े से वहाँ पे साइंटिस्ट इस पर रिसर्च कर रहे हैं, वो देख रहे हैं कि शायद मे बी वहाँ पे जो है वाटर की अवेलेबिलिटी हो, और अगर ऐसा हुआ तो फिर वहाँ पे भी इंसान जो है ज़िंदा रह सकता है। अर्थ, ये अर्थ जो होता है, ज़मीन जिसको हम बोलते हैं, जिस पे हम रहते हैं इस टाइम, उस ये एक SOLAR SYSTEM में होता है, यानी कि एक सिस्टम होता है। सिस्टम में कौन कौन चीज़ें होती हैं, ये सारा सिस्टम जो पूरा सिस्टम जब काम करता है तो उसको हम SOLAR SYSTEM कहते हैं। इसमें एक सोलर सन होता है जो सेंटर होता है SOLAR SYSTEM का, और बाकी इसके यहाँ पे जो डायग्राम आप देख लीजिए, यहाँ पे डायग्राम है एट प्लैनेट्स हैं जो सन के अराउंड घूमते हैं। जो जितना सन से दूर होगा उसको इतना टाइम लगता है इसको अराउंड एक चक्कर को कंप्लीट करने में। यानी कि अगर ये यहाँ से शुरू करे तो यहाँ से यहाँ अपना जो है इसका जो पाथ होता है, फिक्स्ड पाथ होता है, उसको हम ऑर्बिट बोलते हैं। इस फिक्स्ड पाथ से ये जो यहाँ से आके आके फिर यहाँ पहुँच जाता है। अगर हम अर्थ की बात करें तो अर्थ को एक साल लगता है एक चक्कर को कंप्लीट करने में। इसी तरह से जो जितना दूर प्लेनेट होगा उसको इतना ज़्यादा टाइम लगता है। तो ये तो हुई बात, हम कह रहे थे SOLAR SYSTEM की बात। और सन जो होता है, ये सन क्या होता है, it is made up of gases. और सन जो है इसकी रोशनी जो वहाँ पे इन प्लैनेट्स पे पड़ती है, जैसे इस टाइम भी हम देखते हैं, इस टाइम जो है सन जो लाइट है, रोशनी है, वो ज़मीन तक पहुँचती है, क्योंकि सन जो है बाकी जो स्टार से नज़दीक है, जिसकी वजह से हम इसकी गर्मी भी महसूस करते हैं और उसकी जो रोशनी भी ज़मीन तक पहुँचती है। प्यारे बच्चों, क्या आपने देखा है कि जब जो शाम का टाइम आता है तो आसमान पे जो है छोटे छोटे डॉट्स हमें दिखाई देने लगते हैं। जब जितना ज़्यादा अंधेरा होता है तो वो डॉट ज़्यादा शाइनिंग होते हैं, वो चमकने लगते हैं।
ये छोटे छोटे डॉट्स होते हैं, उनको हम बोलते हैं शाइनिंग ऑब्जेक्ट्स। क्या बोलते हैं? ये बहुत ब्राइट होते हैं, चमकीला होता है, इनमें रोशनी होती है, लाइट होती है, जिसकी वजह से ये चमकते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी इसमें छोटे छोटे डॉट्स होते हैं जो थोड़े कम चमकते हैं। वो क्यों कम चमकते हैं? क्योंकि वो थोड़ा ज़मीन से ज़्यादा, वो हमसे थोड़ा ज़्यादा दूर होता है। इन इन इनमें जो डायमंड जैसा होता है, वो जैसा हमें लगता है कि ये डायमंड जैसा वो ऐसे वो चमकते हैं आसमान आसमान पे। जो उन उनको हम बोलते हैं ब्राइट ऑब्जेक्ट्स। लेकिन इसके साथ साथ हम देखते हैं मून को भी हम वहाँ पे देखते हैं, आसमान में देखते हैं वो भी, लेकिन मून हम ज़्यादा नज़दीक होता है as compare to other stars. Ji moon को हम सैटेलाइट बोलते हैं। उसको हम सैटेलाइट क्यों बोलते हैं? सैटेलाइट हम उन चीज़ों को बोलते हैं जो प्लैनेट्स के अराउंड घूमते हैं। और मून जो है वो ज़मीन के अराउंड घूमती है, इसलिए इसको प्लैनेट कहते हैं। ये इसकी जो है, इसकी जो साइज़ है, इसका जो शेप है, ये हम दिन ब दिन, एक दिन के बाद दूसरे दिन भी जो है इसकी शेप चेंज होते हैं। पहले छोटे हो जाते हैं, फिर छोटे फिर छोटे, फिर गायब हो जाते हैं, फिर दूसरे दिन ये आ, फिर से फुल, फिर एक एक वक्त ऐसा भी आता है जब उसको फुल मून, जब उसको हम फुल मून बोलते हैं, फुल फुल हो जाता है, फुल सर्कल जैसा बन जाता है। तो इसका जो डेफिनेट शेप और साइज़ नहीं होता है ये ऐसा, क्योंकि ये जो ज़मीन के इर्द घूमता है इस वजह से इसकी जो पोजीशन होती है वो चेंज होती है। कभी ये इस टाइम इस इस तरफ हम देखते हैं, दूसरे दिन पाँच चार या पाँच दिन के बाद हम दूसरी जगह पे उसको देख पाते हैं। और जो इसकी शक्ल है वो भी चेंज रहती, चेंज हो जाती है। और जब ये एक महीने में हम उसको एक ही बार उस फुल मून को यानी को फुल जो सर्कल जैसा होता है उसको हम देख सकते हैं, उसको हम बोलते हैं पूर्णिमा भी, उस तरह यानी उस इंग्लिश में बोलते हैं हम उसको फुल मून नाइट, या उसको हम हिंदी में बोलते हैं पूर्णिमा। लेकिन चौदह दिन के बाद फिर जो है हम उसको बिल्कुल भी नहीं देख पाते हैं, फिर जो हम नई मून बन जाते हैं, उसको बोलते हैं न्यू मून नाइट, या उसको बोलते हैं हम अमावस्या, हिंदी में उसको बोलते हैं। उस रात जो है आसमान जो है पूरा क्लियर साफ दिखता है। आपको पता है बच्चों कि हम दिन को हम ये नहीं चीज़ें नहीं देख पाते हैं, इन टिनी ऑब्जेक्ट्स को हम दिन में नहीं देख पाते हैं। क्यों नहीं देख पाते हैं? क्योंकि जो सन की रोशनी इतनी ज़्यादा होती है जिसके वजह से हम इन ऑब्जेक्ट्स को नहीं देख पाते हैं। ये गायब सा लगता है हमें, खाली स्काई जो आसमान की तरफ देखते हैं हमें खबर नीला सा आसमान दिखता है और बाकी कुछ नहीं दिखता है। हालांकि वो जो टिनी ऑब्जेक्ट्स हमने शाम को देखे होते हैं वो दिन में भी वही होते हैं, लेकिन रोशनी इतनी ज़्यादा होती है आफ्ताब की कि फिर हम उसको नहीं देख पाते हैं। ये सन या जो मून या ऑल जो बाकी ऑब्जेक्ट जो चमकते हैं आसमान में रात को, उनको हम सेलेस्टाइल बॉडीज़ कहते हैं। ये सेलेस्टाइल बॉडीज़ बड़े होते हैं और गर्म भी होते हैं। ये गैसेस से बने हुए होते हैं।
यानी कि सन की बात करें, ये गैसेस से बना हुआ होता है, इसमें बहुत हीट गर्मी होती है और रोशनी भी इसमें होती है और ये रोशनी बहुत मिकदार में छोड़ देते हैं, जो जिससे वो ज़मीन तक ये रोशनी पहुंच जाती है, फिर जो दिन बन जाता है, हम दिन में उसको रोशनी मिलती है। अगर आफ्ताब नहीं होता तो शायद हम दिन नहीं होता, फिर रात ही होता है, होता। These celestial bodies are called stars, इनको बोलते हैं हम स्टार्स बोलते हैं, जिसमें जो गैस से बने हुए होते हैं और जो बड़े होते हैं और जो गर्म होते हैं। यानी कि अगर हम सन जो है ये हमसे बहुत दूर है, इसलिए अगर हम ज़्यादा करीब जाएंगे सन के तो वहाँ से इंसान पिघल सकता है, क्योंकि इतनी गर्मी होती है इसमें, वहाँ तक इंसान सूरज तक नहीं पहुँच पाए पाएगा क्योंकि वो ज़्यादा गर्म होता है। लेकिन ये हमसे थोड़ा दूर होता है और इतनी रोशनी गर्मी देता है जितनी हमें ज़रूरत होती है। इनको हम बोलते हैं स्टार्स बोलते हैं, यानी कि सन जो है इसको स्टार बोलते हैं। और जो रात को जो आप चमक, जो आप आसमान पे जो छोटे छोटे टीनी ऑब्जेक्ट जो चमकते हैं उनको भी स्टार्स बोलते हैं। लेकिन सन और इनमें क्या फ़र्क है, सन हमारे नज़दीक होता है और जो वो ऑब्जेक्ट होते हैं वो हमसे बहुत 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 दूर होते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक में हम किसी और बाकी प्लैनेट्स पर डिस्कस करेंगे।